नमस्कार दोस्तों, I hope आपकी तैयारी काफ़ी बेहतर चल रही होगी। तो आपके तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे बायोलॉजी का एक महत्वपूर्ण चैप्टर पोषण एवं पाचन। चाहे यूपी पीसीएस हो या आर ओ आर ओ हो, इस चैप्टर से सबसे अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ तक कि एक एक लाइन से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम लोग देखेंगे पोषण की परिभाषा। पोषण की परिभाषा देखिएगा, उपापचयी क्रियाओं के लिए आवश्यक पदार्थों की प्राप्ति पोषण कहलाती है। एंटोनियो लेवोसियो को एंटोनियो लेवोसिए को पोषण विज्ञान का पिता कहा जाता है। यहाँ से पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि पोषण विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है, तो एंटोनियो लेवोसियो को। नेक्स्ट देखते हैं डॉक्टर कोलिन कैम्पबेल को। डॉक्टर कोलिन कैम्पबेल को आधुनिक पोषण विज्ञान का जनक कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, पोषण के आधार पर सजीवों को दो भागों में बांटा गया है। पहला है दोस्तों स्वपोषी, जिसे कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स। दूसरा है परपोषी, जिसे कहते हैं हेटरोट्रॉफ्स। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे स्वपोषी, ऑटोट्रॉफ्स। स्वपोषी क्या होते हैं तो देखिएगा, वे जीव जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा, वे जीव जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन अपने आप बना लेते हैं, स्वपोषी या ऑटोट्रॉफ्स कहलाते हैं, जैसे कि हरे पेड़ पौधे। परपोषी क्या होते हैं? परपोषी का परिभाषा देखिएगा, वे जीव जो भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं, वे जीव जो भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं परपोषी कहलाते हैं। परपोषी तीन प्रकार के होते हैं। परपोषी तीन प्रकार के होते हैं। पहला क्या है? पूर्णभोजी या होलोजोइक। पूर्णभोजी या होलोजोइक, इसे देखते हैं। वे जीव जिनमें आहार नाल पाई जाती है, वे जीव जिनमें आहार नाल पाई जाती है और जो भोजन पचाने की क्षमता रखते हैं, आहार नाल भी इनमें पाई जाती है और भोजन पचाने की क्षमता भी रखते हैं, पूर्णभोजी या पूर्णभोजी या होलोजोइक कहलाते हैं। होलोजोइक कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। पहला देखेंगे हर्बीवोरस। हर्बीवोरस क्या होता है? पूर्ण शाकाहारी। हर्बीवोरस दोस्तों पूर्ण शाकाहारी, जैसे कि गाय और हिरण, इन्हें प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता भी कहा जाता है। हर्बीवोरस को प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता भी कहा जाता है। दूसरा देखिएगा कार्निवोरस, पूर्ण मांसाहारी। कार्निवोरस क्या होते हैं? पूर्ण मांसाहारी होते हैं, जैसे कि शेर और चीता। यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन से हर्बीवोरस के अंतर्गत आते हैं, कौन कार्निवोरस के अंतर्गत आते हैं, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। इन्हें द्वितीय इन्हें द्वितीय या तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है। कार्निवोरस को द्वितीय या तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है। तीसरा क्या होते हैं? ओमनीवोरस। ओमनीवोरस क्या होते हैं? सर्वाहारी, जैसे कि आदमी और कुत्ता, जैसे कि मैं और आप।
आगे देखेंगे, इन्हें प्रथम या उच्च श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है। इन्हें प्रथम या उच्च श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है। और चौथा क्या होते हैं? स्केवेंजर्स। स्केवेंजर्स जैसे गिद्ध या चील, इन्हें क्या कहा जाता है? तो उच्च श्रेणी का उपभोक्ता और प्रकृति का सफाई कर्मी भी कहा जाता है। क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा, नोट लगाइएगा इस क्वेश्चन के आगे, क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा किसे प्रकृति का सफाई कर्मी भी कहा जाता है, तो स्केवेंजर्स को। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे हम लोग परजीवी। परजीवी देखिएगा क्या होते हैं, तो वे जीव जो दूसरे जीवों को क्षति पहुंचा करके, वे जीव जो दूसरे जीवों को क्षति पहुंचा करके भोजन ग्रहण करते हैं और जिनमें भोजन पचाने की क्या होती है, क्षमता नहीं पाई जाती है, परजीवी कहलाते हैं। और परजीवी दो प्रकार के होते हैं, बाह्य परजीवी, बाह्य परजीवी और अंतः परजीवी, एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट। सबसे पहले हम लोग देखते हैं बाह्य परजीवी। मैं आशा करता हूं कि आपको टॉपिक क्लियर हो रहा होगा। सबसे पहले हम लोग देखेंगे बाह्य परजीवी, वे जीव जो दूसरे जीवों के शरीर पर, वे जीव जो दूसरे जीवों के शरीर पर निवास करके उनके द्वारा पचे पचाए भोजन को रक्त इत्यादि के रूप में चूसकर भोजन ग्रहण करते हैं, बाह्य परजीवी कहलाते हैं। एक बार समझिएगा और, वे जीव जो दूसरे जीवों के शरीर पर निवास करके उनके द्वारा पचे पचाए भोजन को रक्त इत्यादि के रूप में चूसकर भोजन ग्रहण करते हैं, बाह्य परजीवी कहलाते हैं। उदाहरण देखिएगा, खटमल, मादा मच्छर, मक्खी, जोंक इत्यादि। रक्त चूसने वाले जीवों को, रक्त चूसने वाले जीवों को सैगुई, सैगुई पोरस कहते हैं। अब यहाँ से आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि दो चार वो आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इनमें से कौन सा अंतः परजीवी है और कौन सा बाह्य परजीवी है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों अंतः परजीवी। अंतः परजीवी क्या होते हैं? तो वे जीव जो शरीर के अंदर निवास करके, वे जीव जो शरीर के अंदर निवास करके पचे पचाए भोजन को ग्रहण कर लेते हैं, उन्हें अंतः परजीवी कहते हैं। अंतः परजीवी कहते हैं, जैसे कि पेट के कीड़े, फीता कृमि इत्यादि। आगे हम लोग बढ़ेंगे, देखेंगे सेप्रोफाइट। सेप्रोफाइट मृतोपजीवी और इसे इसे ही क्या कहा जाता है? रसायन जीवी या कीमोट्राप्स या अपघटक, ये सब एक ही को कहा जाता है। पढ़ते हैं इसके बारे में। बैक्टीरिया कवक जैसे सूक्ष्म जीव, बैक्टीरिया कवक जैसे सूक्ष्म जीव मृत जैविक पदार्थों पर अपनी रासायनिक क्रिया करके, मृत जैविक पदार्थों पर अपनी रासायनिक क्रिया करके जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में बदलकर, जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में बदलकर अपना पोषण प्राप्त करते हैं तथा अतिरिक्त पदार्थों एवं ऊर्जा को पुनः क्या करते हैं, प्रकृति में मिला देते हैं। ऐसे जीवों को सैप्रोफाइट या अपघटक कहा जाता है, सैप्रोफाइट या अपघटक कहा जाता है। और इन्हें ही क्या कहा जाता है, रसायन पोषी भी कहा जाता है। जैसा कि देखिएगा बैक्टीरिया, कवक, इन्हें भी क्या कहा जाता है, तो इन्हें भी प्रकृति का सफाई कर्मी भी कहा जाता है। अपघटक को भी प्रकृति का सफाई कर्मी भी कहा जाता है।
आगे देखेंगे, नोट है, जहाँ जहाँ नोट लगेगा वहाँ पे आप अलर्ट रहेंगे ताकि वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। कुछ जीव जंतु अपने ही जाति के सदस्यों को भोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं, इन्हें कैनिबल्स कहा जाता है। कुछ जीव अपने ही जाति के सदस्यों को भोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं, इन्हें कैनिबल्स कहा जाता है, जैसे कि सांप, बिच्छू, मकड़ी इत्यादि। अगला नोट देखिएगा, कुछ जीव अपने ही पाचन तंत्र के, कुछ जीव अपने ही पाचन तंत्र के बेकार के पदार्थ विष्ठा, बेकार के पदार्थ विष्ठा को भोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं। ऐसे जीव को कार कार्परोफेगस, कार्परोफेगस कहा जाता है। आगे देखेंगे, केंचुआ जैसे जीव, केंचुआ जैसे जीव मिट्टी में मिले हुए जैविक अवशेषों को भोजन के रूप से, जैविक अवशेषों को भोजन के रूप में ग्रहण करके खाद्य में बदल देता है। केंचुआ क्या करता है, तो मिट्टी में, मिट्टी में मिले हुए जैविक अवशेषों को भोजन के रूप में ग्रहण करके खाद्य के रूप में क्या कर देता है, बदल देता है। देखते हैं, जैविक अवशेषों को खाने वाले जीव क्या कहलाते हैं, डेट्रीवोरस कहलाते हैं। जैविक अवशेषों को खाने वाले जीव डेट्रीवोरस कहलाते हैं। केंचुआ पालन को वर्मी कल्चर कहा जाता है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि केंचुआ पालन को क्या कहा जाता है, तो वर्मी कल्चर कहा जाता है। और केंचुए की खाद को, केंचुए के खाद को वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है। केंचुए की खाद को वर्मी कंपोस्ट कहा जाता है। और क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि किसे किसानों का मित्र कहा जाता है, तो केंचुआ तथा सांप को किसानों का मित्र कहा जाता है। अगला देखेंगे, पोषक पदार्थ। पोषक पदार्थ उपापचयी क्रियाओं के लिए आवश्यक पदार्थ, आवश्यक पोषक पदार्थ, आवश्यक पोषक पदार्थ पोषक कहलाते हैं। देखिएगा, पोषक पदार्थ निम्नलिखित होते हैं, पोषक पदार्थ निम्नलिखित होते हैं। और पोषक पदार्थ के अंतर्गत दोस्तों पहला होता है कार्बनिक, दूसरा होता है अकार्बनिक। और कार्बनिक के अंतर्गत होते हैं ऊर्जा देने वाले जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट और निर्माण करने वाले जैसे कि प्रोटीन और रक्षा करने वाले विटामिन। अकार्बनिक में क्या होते हैं, खनिज लवण होता है और जल होता है। तो हम लोग एक एक को क्रम से पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट को। कार्बोहाइड्रेट एक कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनने वाले कार्बनिक यौगिक हैं। एक कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनने वाले कार्बनिक यौगिक हैं। इनमें कार्बन और हाइड्रोजन, कार्बन और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्रमशः एक अनुपात दो अनुपात एक के रूप में पाए जाते हैं। क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट के विघटन से 4.3 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। नोट लगाइएगा, 4.3 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। कार्बोहाइड्रेट सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला देखिएगा मोनोसैक्राइड, दूसरा है डाइसैक्राइड और तीसरा है पॉलीसैक्राइड। नेक्स्ट देखते हैं वसा, फैट्स।
फैट्स भी क्या होते हैं? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बनने वाले कार्बनिक यौगिक होते हैं, परंतु इनमें ऑक्सीजन की मात्रा कार्बोहाइड्रेट की तुलना में क्या होती है? कम होती है। वसाएं चिकने पदार्थ होते हैं। जो वसा होते हैं क्या होते हैं? चिकने पदार्थ होते हैं जो कि जल में क्या होते हैं? अघुलनशील होते हैं, परंतु कार्बनिक विलायकों जैसे पेट्रोल, अल्कोहल, मिट्टी का तेल। आगे देखेंगे, नोट लगा हुआ है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक ग्राम वसा के विघटन से, एक ग्राम वसा के विघटन से 9.3 किलो कैलोरी क्या होती है? ऊर्जा प्राप्त होती है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे हम लोग पढ़ेंगे प्रोटीन। प्रोटीन देखिएगा, प्रोटीन भी क्या है? एक कार्बनिक यौगिक है। एक ही लाइन में पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रोटीन क्या है, तो एक कार्बनिक यौगिक है, परंतु इनका निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के साथ साथ नाइट्रोजन से भी होता है। प्रोटीन शब्द देखिएगा, प्रोटीन शब्द मुल्डर नामक वैज्ञानिक ने दिया। अब क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि प्रोटीन शब्द किसने दिया, तो मुल्डर नामक वैज्ञानिक ने। परंतु परंतु प्रोटीन के महत्व को बर्जिलियस नामक वैज्ञानिक ने बताया, इसलिए मुल्डर और बर, इसलिए मुल्डर और बर्ज, वर्जिलियस को ही प्रोटीन का खोजकर्ता कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, सजीवों के शरीर में, सजीवों के शरीर का पंद्रह प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन से बना होता है। क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि सजीवों का शरीर किससे बना होता है, माफ करिएगा, सजीवों का शरीर में प्रोटीन कितने प्रतिशत होता है, तो पंद्रह प्रतिशत होता है। आगे देखेंगे, शरीर में पाए जाने वाले हार्मोन्स, एंजाइम, एंटीजन और एंटीबॉडी इत्यादि विशेष प्रकार का क्या है, प्रोटीन है। अब चार ऑप्शन देगा, पूछा जाएगा इनमें से कौन सा प्रोटीन नहीं है, तो उसमें आपको मैच करना है या हटाना है। देखिएगा नोट, प्रोटीनों का निर्माण अमीनो अमीनो अम्लों से होता है। प्रोटीनों का निर्माण किससे होता है? अमीनो अम्लों से होता है। आगे देखेंगे दोस्तों, विटामिन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और विटामिन को हम लोग ऐसे पढ़ेंगे कि जीवन में आपको दोबारा कभी नहीं पढ़ना पड़ेगा और हमेशा के लिए याद भी हो जाएगा। एक बार बस नोट्स बना लीजिएगा। देखिए दोस्तों, विटामिन, विटामिन भी एक प्रकार का क्या है, कार्बनिक यौगिक है। विटामिन भी एक प्रकार का क्या है, कार्बनिक यौगिक है, जो कि शरीर के विभिन्न उपापचयी क्रियाओं के लिए जिम्मेदार होता है। विटामिन एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करते हैं। विटामिन क्या करते हैं, एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करते हैं। कार्य करके शरीर की हमारे क्या करते हैं, रक्षा करते हैं। इसलिए इन्हें रक्षात्मक खाद्य भी कहा जाता है। विटामिन को क्या कहा जाता है, रक्षात्मक खाद्य भी कहा जाता है। विटामिन शब्द कैसिमिर फंक नामक वैज्ञानिक द्वारा, विटामिन शब्द कैसिमिर फंक नामक वैज्ञानिक द्वारा दिया गया, परंतु विटामिन के महत्व की चर्चा सबसे पहले हॉपकिंस नामक वैज्ञानिक ने की, इसलिए फंक और हॉपकिंस को विटामिनों का खोजकर्ता कहा जाता है। अब एक जगह दे देगा विटामिन, विटामिन प्रोटीन, तो चार और दे देगा, एक साइड उन लोगों का खोजकर्ता दे देगा, बाकी कूट वाला क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा आपसे। आगे बढ़ेंगे, नोट देखिएगा, सबसे पहले खोजा गया, ये खोजा है। सबसे पहले खोजा गया विटामिन क्या है? सी है। यानी विटामिन कितने होते हैं? A, B, C, D, E और के। ये इन सब में सबसे पहले खोजा गया कौन सा विटामिन है? तो विटामिन सी है, याद रखिएगा। परंतु प्रयोगशाला में सबसे पहले प्राप्त किया गया विटामिन डी है। प्रयोगशाला में सबसे पहले प्राप्त किया गया विटामिन क्या है? डी है। देखेंगे विटामिन बी कई प्रकारों का, विटामिन बी कई विटामिनों का क्या है? समूह है। सभी को संयुक्त रूप से विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी कहा जाता है। देखेंगे विटामिन दो प्रकार के होते हैं, ये क्वेश्चन याद रखिएगा, पूछा जाता है वसा में घुलनशील विटामिन और जल में घुलनशील विटामिन। वसा में कौन कौन से घुलनशील हैं? तो देखिएगा ए, डी, ई और के। ए, डी, ई और के क्या है? वसा में घुलनशील विटामिन है। बी और सी क्या है? जल में घुलनशील विटामिन है। देखते हैं विटामिन ए। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों विटामिन ए। इसका नाम, रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। याद रखना है, रासायनिक नाम क्या है इसका? रेटिनॉल। देखेंगे विटामिन ए की कमी से, विटामिन ए की कमी से रतौंधी, जेरोप्थैल्मिया एवं कैरोटोनेसिया। देखेंगे विटामिन ए की कमी से रतौंधी, जेरोप्थैल्मिया एवं कैरोटोनेसिया, जेरोसिस इत्यादि रोग हो जाते हैं विटामिन ए की कमी से। देखेंगे रतौंधी रोग में, रतौंधी रोग में व्यक्ति को शाम ढलने के बाद दिखाई देना कम हो जाता है। रतौंधी रोग में क्या होता, क्या होता है? तो व्यक्ति को शाम ढलने के बाद दिखाई देना क्या होता है? कम हो जाता है, क्योंकि विटामिन ए की कमी से रेटिना की रोड सेल में कमी आ जाती है। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रेटिना की रोड सेल में कमी आ जाती है। जेरोप्थैल्मिया रोग, जेरोप्थैल्मिया रोग में लेंस के बाहर कॉर्निया की झिल्ली सूख कर क्या हो जाती है? निष्क्रिय हो जाती है और कॉर्निया में क्या आती है? सूजन आ जाती है और दिखाई देना क्या हो जाता है? बंद हो जाता है। आगे देखेंगे विटामिन ए शरीर के घावों को भरकर, विटामिन ए है शरीर के घावों को भरकर बैक्टीरिया आदि के संक्रमण को रोकता है, इसलिए संक्रमण रोधी, संक्रमण रोधी एंटी इन्फेक्शन भी कहते हैं विटामिन ए को। विटामिन ए की प्राप्ति क्या है, क्या क्या आप खाएंगे तो विटामिन ए आपके अंदर बना रहेगा। सबसे पहला इसका है गाजर, पपीता, आम, दूध, अंडा, घी और हरी सब्जियां इत्यादि से इसकी प्राप्ति होती है। आगे देखते हैं दोस्तों विटामिन बी वन। मैं आशा करता हूं कि टॉपिक आपको क्लियर हो गया हो, क्लियर हो रहा होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि टॉपिक आज का कैसा लगा और किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए ज़रूर बताइएगा। देखेंगे दोस्तों सबसे Vitamin B one, vitamin A हम लोग पढ़ लिए, विटामिन बी वन पढ़ रहे हैं हम लोग। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन है। इसकी कमी से, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है, बेरी बेरी रोग हो जाता है। और इस रोग में रोगी को क्या होती है? भूख नहीं लगती है और मांसपेशियां उसकी क्या हो जाती है? कमज़ोर हो जाती है। हाथ और पैर सूख जाते हैं, हाथ और पैर सूख जाते हैं। रोगी लंगड़ाकर चलने लगता है, रोगी जो है लंगड़ाकर क्या करता है? चलने लगता है। पालिश किए हुए मिल के चावल खाने पर यह रोग हो जाता है। पालिश किए हुए मिल के चावल खाने पर यह रोग हो जाता है। इसकी प्राप्ति क्या है? इसकी प्राप्ति है अनाज, मूंगफली, तिल, दूध, अंडा, हाथ का कूटा हुआ चावल इत्यादि से इसकी प्राप्ति होती है। आगे देखेंगे vitamin B two, vitamin B two इसका नाम है दोस्तों riboflavin. Riboflavin, vitamin B two का नाम है रिबोफ्लेविन। इस विटामिन की कमी से किलोसिस, विटामिन बी टू की कमी से क्या होता है? किलोसिस नामक रोग हो जाता है, जिसमें होठों के किनारे फटने लगते हैं। होठों के किनारे क्या होते हैं? फटने लगते हैं। इसकी कमी से डर्मेटाइटिस रोग हो जाता है, यानी डर्मेटाइटिस का मतलब त्वचा का फटना, जीभ पर छाले पड़ जाते हैं विटामिन बी, बी टू की कमी से। और जीभ का रंग क्या हो जाता है? बैग, बैगनी हो जाता है। इस रोग को ग्लोसिटिस, ग्लोसिटिस या ग्लोसाइटिस कहते हैं। आगे देखेंगे, इस विटामिन के कारण गाय के दूध का रंग पीला हो जाता है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि किस विटामिन के कारण, किस विटामिन के कमी से या किस विटामिन के कारण गाय के दूध का रंग क्या हो जाता है? पीला हो जाता है, तो विटामिन बी टू से। आगे देखेंगे, इस विटामिन की प्राप्ति हरी पत्ती वाली सब्जियां, दूध, अंडा, साबुत अनाज से होता है। अगला देखेंगे विटामिन बी थ्री, इसका नाम दोस्तों है, रासायनिक नाम है इसका pantothenic acid. Vitamin B three का नाम है, रासायनिक नाम है पेंटाथोनिक एसिड। इसकी कमी से क्या होता है? चर्म रोग, यानी स्किन डिजीज, स्किन की बीमारियां। इसकी कमी से चर्म रोग, बालों का सफ़ेद होना। अब पूछा जाएगा बालों का सफ़ेद होना किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन बी थ्री, जिसका रासायनिक नाम है पेंटाथोनिक एसिड। तो बालों का सफ़ेद होना इसी की कमी के कारण होता है। इसकी प्राप्ति मूंगफली, मांस, अंडा, दूध, हरी सब्जियां इत्यादि से होता है। आगे पढ़ते हैं दोस्तों हम लोग विटामिन बी फाइव, जिसका रासायनिक नाम है नियासिन या निकोटीन एसिड। नियासिन या निकोटीन एसिड विटामिन बी फाइव का नाम है। देखेंगे इसकी कमी से मानसिक व्याधि पोलाग्रा हो जाती है। विटामिन बी फाइव की कमी से मानसिक व्याधि पोलाग्रा हो जाती है।
विटामिन बी फाइव को four D syndrome, four D syndrome यानी vitamin four D syndrome vitamin syndrome vitamin भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी कमी से क्या होता है, डी से पहला डी से देखिए डर्मेटाइटिस यानी त्वचा का रोग, एक डी से हो जाएगा डायरिया यानी दस्त का रोग, डिमेंशिया, डिमेंशिया में क्या होती है, याददाश्त चली जाती है और डेथ यानी मृत्यु हो जाती है। आगे देखेंगे इसकी प्राप्ति दूध, मांस, मछली का तेल, हरी सब्जियां, फलीदार सब्जियां इत्यादि से होता है। अगला है आपका vitamin B six. Vitamin B six इसका नाम है दोस्तों, रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। एक एक लाइन से क्वेश्चन पूछा गया है, आप हर क्वेश्चन पे हर लाइन पे अलर्ट रहेंगे और हर लाइन को देखते रहेंगे, हर लाइन पे अपना नज़र जमाए रखिएगा। विटामिन बी सिक्स रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। इसकी कमी से क्या होता है, चर्म रोग एवं एनीमिया रोग हो जाती है। एनीमिया मतलब रक्त की कमी हो जाती है। इस विटामिन यानी जो विटामिन सिक्स है सपनों को याद रखने में सहायता करता है। क्वेश्चन ये भी पीसीएस में पूछा जा चुका है कि कौन सा विटामिन है जो सपनों को याद रखने में सहायता करता है, तो विटामिन सिक्स। इसकी प्राप्ति क्या है, दूध, अनाज, मांस, मछली इत्यादि से होती है विटामिन सिक्स की। अगला है दोस्तों विटामिन, थोड़ा सा लिखने में मिस्टेक हो गया है, क्षमा चाहेंगे। Vitamin B seven, vitamin B seven इसका रासायनिक नाम है दोस्तों बायोटिन। इसे एच, इसे विटामिन एच भी कहा जाता है, विटामिन सेवन को विटामिन एच भी कहा जाता है। इसकी कमी से चर्म रोग एवं बालों का झड़ना संभव होता है। विटामिन बी सेवन से क्या होता है, चर्म रोग एवं बालों का झड़ना क्या होता है, संभव होता है। इसकी कमी से त्वचा मोटी एवं खुरदरी हो जाती है, त्वचा मोटी एवं खुरदरी हो जाती है। इसकी प्राप्ति है दोस्तों दूध, अंडा, मछली का तेल, चॉकलेट, हरी सब्जियां, अंकुरित अनाज। देखिए चॉकलेट कहीं नहीं आया है तो याद रखिएगा विटामिन बी सेवन में है, याद रखेंगे। अगला हम लोग पढ़ने जा रहे हैं vitamin B nine. Vitamin B nine इसका रासायनिक नाम है दोस्तों फोलिक एसिड, रासायनिक नाम है फोलिक एसिड। इसकी कमी से क्या होती है, डायरिया एवं एनीमिया रोग हो जाता है। विटामिन बी नाइन का नाम है, रासायनिक नाम है फोलिक एसिड और इसकी कमी से डायरिया एवं एनीमिया रोग हो जाते हैं। इसकी प्राप्ति देखिएगा सोयाबीन, दूध, अंडा, हरी पत्ते वाली सब्जियां से होता है। यह नोट है, याद रखेंगे। यह विटामिन डीएनए के निर्माण में मदद करता है और क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा विटामिन है जो डीएनए के निर्माण में मदद करता है, तो विटामिन बी नाइन। अगला है विटामिन बी ट्वेल्व, उसके बाद से खत्म हो जाएगा विटामिन, मतलब बी वाला सीरीज खत्म हो जाएगा आपका। रासायनिक नाम इसका क्या है, साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन। इसकी कमी से एनीमिया एवं तंत्रिका तंत्र के रोग हो जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया एवं तंत्रिका तंत्र के रोग हो जाते हैं। इसकी प्राप्ति क्या क्या है, हरी सब्जियां, मांस, मछली, अंडा, दूध इत्यादि से होता है। देखेंगे नोट, इस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में। अगला हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों विटामिन सी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid. विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। इसकी कमी से मसूड़ों से खून निकलने का रोग स्कर्वी हो जाता है। विटामिन सी की कमी से क्या हो जाता है कि मसूड़ों से खून निकलने का रोग स्कर्वी हो जाता है, इसलिए एंटी स्कर्वी विटामिन भी कहा जाता है। इस विटामिन की प्राप्ति क्या होती है? खट्टे रसदार फल, खट्टे रसदार फल जैसे नींबू, संतरा, मौसम्बी इत्यादि से होती है। नोट लगाइएगा इस क्वेश्चन के आगे। आंवला में यह विटामिन सबसे अधिक पाया जाता है। विटामिन सी जो है आंवला में सबसे अधिक पाया जाता है। इसके अलावा हरी मिर्च, अनानास, पके आम, टमाटर आदि में भी मिलता है। आगे बढ़ते हैं। सब्जियों को अधिक गर्म करने पर यह विटामिन नष्ट हो जाता है। जो विटामिन सी है, सब्जियों को अधिक गर्म करने पर विटामिन सी क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है। यह एकमात्र विटामिन है जो यूरिन में पाया जाता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है यूपी पीसीएस के एग्जाम में। आगे बढ़ेंगे। डायबिटीज रोग में यह विटामिन की कमी हो जाती है। जिससे डायबिटीज होता है उसके शरीर में क्या होती है, इस विटामिन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। आगे बढ़ेंगे। यह विटामिन भी घाव भरने में मदद करता है। कौन सा विटामिन है? तो विटामिन सी जो है घाव भरने में क्या करता है, मदद करता है और शरीर की रोग प्रतिरोध रोग प्रतिरोधक क्षमता को क्या करता है, बनाए रखता है। नोट देखिएगा, इस विटामिन को क्या कहते हैं, एंटी कैंसर विटामिन कहते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि किस विटामिन को एंटी कैंसर विटामिन कहते हैं, तो विटामिन बी सी को, विटामिन सी को, माफ करिएगा। शराबियों में भी विटामिन सी की कमी हो जाती है। शराबियों में क्या होती है, विटामिन सी की कमी हो जाती है। थोड़ा बच के रहिएगा आप लोग भी। अगला देखेंगे विटामिन डी। विटामिन डी रासायनिक नाम है दोस्तों कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। यह दो रूपों में पाया जाता है। जो विटामिन डी है वह दो रूपों में पाया जाता है। पहला नाम, पहला क्या है, vitamin D, vitamin D two और विटामिन डी थ्री के रूप में। विटामिन डी टू देखिएगा वनस्पतियों से प्राप्त होता है, इसे अर्गोकैल्सीफेरॉल भी कहते हैं। विटामिन डी टू को क्या कहते हैं, अर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं। और विटामिन डी थ्री किस में पाया जाता है, जंतुओं में पाया जाता है, जंतुओं से प्राप्त होता है। और विटामिन डी टू वनस्पतियों से। और विटामिन डी थ्री को क्या कहते हैं, कैल्कोकैल्सीफेरॉल भी कहते हैं, कैल्कोकैल्सीफेरॉल भी कहते हैं। इसे सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा किस विटामिन को सनशाइन विटामिन कहा जाता है, तो विटामिन डी। क्योंकि सूर्य के पराबैंगनी किरणों की उपस्थिति में त्वचा की कोशिकाएं एडिपोज टिश्यू के द्वारा इसका निर्माण कर लेती हैं।
आगे बढ़ेंगे, इस विटामिन की कमी से क्या होती है? हड्डियां कमज़ोर पड़ जाती हैं। विटामिन डी की कमी से क्या होती है? हड्डियां कमज़ोर पड़ जाती हैं। बच्चों में रिकेटस सूखा रोग कहते हैं और वयस्कों में इसे ऑस्टियोमैलेशिया कहा जाता है। वयस्कों में इसे ऑस्टियोमैलेशिया कहा जाता है और बच्चों में रिकेट्स या सूखा रोग। विटामिन डी का प्राप्ति देखिएगा, दूध, अंडा, मांस, मछली का तेल, मशरूम, खमीर, हरी सब्जियां से होता है। क्योंकि सबसे लंबा हम लोग टॉपिक कंप्लीट कर रहे हैं, बायोलॉजी का जो सबसे लंबा टॉपिक है, सबसे लंबा चैप्टर है पोषण एवं पाचन, उसको हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा, लेकिन पेशेंस बनाए रखिएगा, सबसे ज़्यादा सही क्वेश्चन आप ही करके आएंगे। देखिएगा विटामिन ई, इसका रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम है क्या? टोकोफेरॉल। इस विटामिन की कमी से जनन क्षमता, माफ करिएगा, इस विटामिन की कमी से जन्म क्षमता में क्या आती है? कमी आ जाती है। इसीलिए इसे फर्टिलिटी विटामिन भी कहा जाता है। इसीलिए इसे फर्टिलिटी विटामिन भी कहा जाता है। इस विटामिन से लीवर में, विटामिन ई से क्या होता है? लीवर में विषैले पदार्थों का जमाव होने लगता है और लीवर की कोशिकाएं, लीवर की कोशिकाएं, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, लीवर की कोशिकाएं यहाँ पे काम न करने लगती होंगी, यही होगा, जिसे क्या कहते हैं? नार्कोसिस कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, इसलिए इसे ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। विटामिन जो ई है इसे क्या कहा जाता है? ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। यह विटामिन चेहरे की झुर्रियों को क्या कर देता है? खत्म कर देता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा किस विटामिन को ब्यूटी विटामिन कहा जाता है, तो विटामिन ई को। देखिएगा, इस विटामिन की प्राप्ति अंकुरित अनाज, कपास के बीज, सोयाबीन इत्यादि से होता है। और सबसे आखिरी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों विटामिन के। विटामिन के सबसे आखिरी विटामिन हम लोग पढ़ने जा रहे हैं विटामिन के। इसका रासायनिक नाम है, इसका रासायनिक नाम है फाइलोक्विनोन, फाइलोक्विनोन या नेफ्थोक्विनोन। खतरनाक नाम है फाइलोक्विनोन या नेफ्थोक्विनोन। विटामिन के का रासायनिक नाम है। इस विटामिन की कमी से क्या होता है? चोट लगे हुए स्थान पर रक्त का थक्का नहीं जमता। चोट लगे हुए स्थान पर रक्त का थक्का नहीं जमता, इसीलिए इसे एंटी हेमरेज विटामिन भी कहा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि एंटी हेमरेज विटामिन किसे कहा जाता है, तो विटामिन के को। इसकी प्राप्ति क्या है? तो हरी पत्ती वाली सब्जियां, सोयाबीन, लीवर कृत कलेजी, दूध, अंडा से होता है। मैं आशा करता हूं कि मैं आशा करता हूं कि जो विटामिन वाला चैप्टर है, जो विटामिन वाला आपका टॉपिक है, वो आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। बस दो बार सुन लीजिएगा और किसी पेज पे लिख लीजिएगा, पक्का आपको क्लियर हो जाएगा।
आगे बढ़ेंगे, इतना डीप में नहीं कोई पढ़ाता है। देखेंगे अमाशय, देखेंगे हम लोग क्या, अमाशय। अमाशय उदय गुहा में बाईं ओर स्थित एक क्या होती है, थैलीनुमा संरचना होती है। अमाशय जो है उदय गुहा में बाईं ओर स्थित एक थैलीनुमा संरचना होती है, जिसके अतिरिक्त सतह में बहुत सारी ग्रंथियां पाई जाती है। इन ग्रंथियों के द्वारा जठर रस स्रावित होता है। इन ग्रंथियों के द्वारा क्या होता है, जठर रस स्रावित होता है और इन ग्रंथियों को जठर ग्रंथियां कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, जठर ग्रंथियां के द्वारा, जठर ग्रंथियां के द्वारा स्रावित किए गए जठर रस निम्नलिखित पदार्थ पाए जाते हैं। देखिएगा, H C L, rennin enzyme, rennin enzyme, pepsin enzyme, जठर लाइपेज और म्यूरिस एंजाइम। ये म्यूरिस है, म्यूरिस एंजाइम। पढ़ने जा रहे हैं हम लोग दोस्तों छोटी आंत। छोटी आंत, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। छोटी आंत, छोटी आंत दोस्तों 6 से 8 मीटर क्या होती है, एक लंबी संरचना होती है। 6 से 8 मीटर एक लंबी संरचना होती है। इसके तीन भाग होते हैं, छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, duodenum, jejunum, ileum. Duodenum, jejunum, ileum. Liver के निचले भाग में एक थैलीनुमा संरचना पाई जाती है, जिस, जिसको क्या कहते हैं, जिसको प्लीहा कहते हैं। लीवर के निचले भाग में एक थैलीनुमा संरचना पाई जाती है जिसे प्लीहा कहते हैं। इसमें क्या होता है, रक्त इकट्ठा रहता है। प्लीहा में क्या होता है, रक्त इकट्ठा रहता है। प्लीहा से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। इसे बॉडी का ब्लड बैंक कहा जाता है। प्लीहा को क्या कहा जाता है, बॉडी का ब्लड बैंक कहा जाता है। एक एक लाइन में हम शुरू में आपको बताए हैं कि एक एक लाइन से क्वेश्चन है। इस प्लीहा में क्या होती है, आरबीसी की मृत्यु हो जाती है, इसलिए प्लीहा को ही आरबीसी का कब्रगाह कहा जाता है। नीचे पॉइंट छूट गया। इस प्लीहा में क्या होती है, आरबीसी की मृत्यु हो जाती है और इसलिए प्लीहा को, प्लीहा को ही आरबीसी का कब्रगाह कहा जाता है। आगे देखेंगे बड़ी आंत। छोटी आंत को हम लोग पढ़ लिए, उसके बाद हम लोग देखेंगे बड़ी आंत। इसके तीन भाग हैं। बड़ी आंत के क्या हैं, तीन भाग हैं, सीकम, कोलोन और रेक्टम। सीकम, कोलोन और रेक्टम। बड़ी आंत और छोटी आंत के जोड़ वाली संरचना के भाग को, बड़ी आंत और छोटी आंत के जोड़ों वाली भाग को सीकम कहते हैं। जहाँ पे बड़ी आंत और छोटी आंत क्या होती है, ज्वाइंट रहती हैं, उसके ज्वाइंट वाला पार्ट को क्या कहते हैं, सीकम कहते हैं। सीकम में ही अवशेषी अंग अपेंडिक्स पाया जाता है। सीकम में क्या पाया जाता है, अवशेषी अंग अपेंडिक्स पाया जाता है। और इस अपेंडिक्स में ही भोजन जमा होने से पेट में दर्द की शिकायत क्या हो जाती है, पैदा हो जाती है।
ठीक है, और इसको क्या कहते हैं? अपेंडिक्स साइटिस कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, कोलोन क्या होता है? कोलोन एक यू आकार की संरचना होती है जिसमें जल एवं खनिज लवणों का अवशोषण होता है। कोलोन में ही मनुष्य के लिए लाभदायक सहजीवी बैक्टीरिया पाए जाते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि किसमें मनुष्य के लिए लाभदायक और सहजीवी बैक्टीरिया पाए जाते हैं, तो कोलोन में। आगे बढ़ेंगे, बड़ी आंत में बचा हुआ शेष बेकार का पदार्थ, बड़ी आंत बड़ी आंत में बचा हुआ शेष बेकार का पदार्थ रेक्टम में इकट्ठा होता रहता है और एनस के द्वारा उत्सर्जित कर दिया जाता है। तो मैं आशा करता हूँ कि जो आज का टॉपिक था आपका पोषण एवं पाचन, वो आपको क्लियर हो गया होगा। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, बायोलॉजी के किस टॉपिक पे या या हिस्ट्री के किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। मैं वीडियो ज़रूर दूंगा आपको। और मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।